सो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग जहां भी होंगे अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, साथ में बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी अच्छी तरह से तैयारी कर रहे होंगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि डेली क्लास होता है, तो आज के इस क्लास में देखेंगे क्लास ट्वेल्थ मनोविज्ञान यानी कि psychology की पेपर, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो दोस्तों आप लोग भी अच्छी तरह से तैयारी करके बेहतर से बेहतर मार्क्स लाना चाहते हैं, आप लोग भी चाहते हैं कि आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बेहतर आए, तो वीडियो को स्किप मत करें, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला, इससे लास्ट तक बने रहे। सो दोस्तों इस पेपर में जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, तो सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले। तो चलिए दोस्तों सारे प्रश्न को अच्छी तरह से देखेंगे। तो आप लोग चैनल पे नए हो, चाहे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों सारे प्रश्न को एक एक करके देखते हैं, तो आप लोग लास्ट तक बन रहे और कोशिश करें कि सही प्रश्न को अच्छी तरह से प्रॉपर याद कर सके, और आप लोग अपना आंसर जरूर कमेंट करेगा। तो आपकी स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न है, मनोविज्ञान में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण की शुरुआत किसने की? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, मनोविज्ञान में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण की शुरुआत किसने की? नीचे चार ऑप्शन दिया, आप सभी को आंसर पता है तो जरूर कमेंट करें। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन बी है, बीने ने शुरुआत की। तो दोस्तों एक का राइट आंसर ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते दोनों प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सृजनात्मक चिंतन की अवस्था नहीं है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, निम्नलिखित में से कौन सृजनात्मक चिंतन की अवस्था नहीं है? इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है धारण। तो दोस्तों दो का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तीन प्रश्न है, जिन व्यक्तियों की बुद्धि लब्धि 80-90 के बीच होती है उन्हें कहते हैं। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, जिन व्यक्ति की बुद्धि लब्धि 80-90 के बीच होती है उन्हें क्या कहते हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है मंद कहते हैं। तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चार प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन युग के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत नहीं शामिल है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन युग के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत नहीं शामिल है। नीचे चार ऑप्शन दिया, इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन बी है एंडोमापी। तो दोस्तों चार का राइट आंसर ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पांचवा प्रश्न है, टाइप सी व्यक्तिगत का प्रतिपादन किसने किया? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, टाइप सी व्यक्तिगत का प्रतिपादन किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है ऑलपोर्ट ने किया। तो दोस्तों पांच का राइट आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए छह नंबर प्रश्न है, व्यक्तिगत विकास का सही क्रम है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है व्यक्तिगत विकास का सही क्रम क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है इदम अहम परहम। तो छह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सातवां प्रश्न है, कथानक आत्मबोध परीक्षण की निर्माता कौन है? सो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है मुरे एवं मार्गन। तो दोस्तों सात का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक प्रतिबल है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन सामाजिक प्रतिबल है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन डी है विवाह विच्छेद। तो दोस्तों आठ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सारे प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, तो आप लोग याद कर ले क्योंकि इस बार आने का चांस है। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं नौ नंबर प्रश्न है, सामान्य अनुकूलन संरक्षण में अवस्थाएं हैं। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है सामान्य अनुकूलन संरक्षण में अवस्थाएं हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, तीन अवस्थाएं हैं। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके, वो भी अच्छी तरह से तैयारी कर सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं दसवां प्रश्न है, इनमें कौन असामान्यता के जैविकीय कारक नहीं है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है इनमें कौन असामान्यता के जैविकीय कारक नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है आरंभिक जो कि बचन। तो दोस्तों दस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं ग्यारहवें प्रश्न कह रहा है कि आईसीडी टेन प्रस्तुत किया गया है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है आईसीडी टेन प्रस्तुत किया गया। नीचे चार ऑप्शन दिया जो कि आप लोग स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा। यस तो आईसीडी टेन प्रस्तुत किया गया है तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बारहवें प्रश्न है, द्विध्रुवीय विकार के दो ध्रुव है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है उन्माद तथा विषाद। तो दोस्तों बारह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं तेरह प्रश्न है, इनमें से कौन मनोविश्लेषण विधि से संबंधित नहीं है? आपसे एग्जाम पूछ सकता है इनमें से कौन है जो कि मनोविश्लेषण विधि से संबंधित नहीं है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है कार्मिक जो कि विस्वेदीकरण। तो दोस्तों तेरह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो चौदह प्रश्न कह रहा है कि रैशनल इमोटिव चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया? आपसे एग्जाम पूछ सकता है रैशनल इमोटिव चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया। नीचे चार ऑप्शन दिया, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है जो कि अल्बर्ट एलिस ने किया था। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पंद्रह प्रश्न है, पतंजलि के प्रसिद्ध योग सूत्र में योग के मार्ग है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है पतंजलि के प्रसिद्ध योग सूत्र में योग की मार्ग है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर आठ मार्ग है। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सोलह प्रश्न है, पूर्वाग्रह एक प्रकार का है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है मनोवृत्ति का। तो सोलह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्रह प्रश्न है, मनोवृत्ति निर्माण के सांस्कृतिक कारक की भूमिका पर बल दिया। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है मिड एवं बेनेडिक्ट ने बल दिया। तो दोस्तों सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते जो अठारहवां प्रश्न है, मनोवृत्ति परिवर्तन प्रक्रिया में संज्ञात्मक जो कि विषवादिता का स्वप्रत्यय प्रतिपादन किसने किया? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि लियोन फेन, जो कि फेस्टिंगर ने किया था। ठीक है, तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो अठारह का करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन सी। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दे, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है, तो आप लोग लाइक कर दे, इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते उन्नीस नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न करा है कि एक सामाजिक समूह की संरचना के लिए कम से कम कितने सदस्यों की आवश्यकता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन जो कि ए इसका राइट आंसर दो सदस्यों की आवश्यकता है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बीसवें प्रश्न है, किसने समूह का वर्गीकरण प्राथमिक समूह तथा द्वितीयक समूह में किया है? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है चार्ल्स कूले ने किया है। तो बीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं इक्कीस प्रश्न है, एक संदर्भ समूह के लिए सर्वाधिक वांछित अवस्थाएं हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है समूह का प्रभाव। तो दोस्तों इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बाईसवां प्रश्न है, सामाजिक समूह के निम्नलिखित किस प्रकार में सर्वाधिक एकता होती है? आपसे एग्जाम पूछ सकता है सामाजिक समूह के निम्नलिखित किस प्रकार में सर्वाधिक एकता होती है। जिसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है अंतः समूह में जो कि एकता होती है। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तेईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन मानसिक स्वास्थ्य का आधार है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में कौन मानसिक स्वास्थ्य का आधार है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है संवेगात्मक जो कि स्थिरता। तो दोस्तों तेईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौबीस नंबर प्रश्न है, पर्यावरणीय मनोवैज्ञानिकों ने पर्यावरण संरक्षण के किस माध्यम पर बल दिया है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि पर्यावरणीय शिक्षा पर बल दिया है। तो 24 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पच्चीस प्रश्न है जो कि आक्रामकता का कारण कौन नहीं है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है आक्रामकता का कारण कौन नहीं है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है जो कि व्यवहार परक औषध। तो दोस्तों 25 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए छब्बीस प्रश्न है, संचार कौशल के लिए जो के लिए कौन सा कौशल अनिवार्य नहीं है। यह तो करा है कि संचार कौशल के लिए कौन सा कौशल अनिवार्य नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दिया, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर अशाब्दिक संचार। तो दोस्तों 26 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। आपको एग्जाम में सही से ऑप्शन देख लेना, उसके बाद ही गोला करना है। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्ताईसवें प्रश्न है, संसार में जो कि यहाँ पे संचार नहीं बल्कि यहाँ पे संचार में कूट संकेतन की विशेषता कौन है? यह तो कराई कि सं, संचार में कूट संकेतन की विशेषता कौन है। नीचे चार ऑप्शन दिया है। सबसे पहले आप लोग ये चार ऑप्शन को देखिए, उसके बाद ही आंसर कमेंट करिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट है कि ऑप्शन चारों नहीं पढ़ते हैं और आंसर कमेंट कर देते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, या आपको बोर्ड एग्जाम में भी ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले ऑप्शन पढ़ लेना है, उसके बाद ही गोला करना है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है, कूट संकेतन में व्यक्ति अपने अनुभूति में परिवर्तन लाता है। तो दोस्तों सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो अट्ठाईसवें प्रश्न है, व्यक्तित्व के शील गुण उपागम अग्रणी मनोवैज्ञानिक किसे कहा गया है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है, ऑलपोर्ट को कहा गया है। तो 28 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए उनतीस नंबर प्रश्न है, एक ध्रुवीय विकार का दूसरा नाम क्या है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है एक ध्रुवीय विकार का दूसरा नाम क्या है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीसरा प्रश्न है, किसने कुंठा आक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है किसने कुंठा आक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, मिलर तथा डोलार्ड ने किया। तो दोस्तों तीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं जो इकतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में किस मात्रक से धमनी को मापा जाता है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में किस मात्रक से धमनी को मापा जाता है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, डेसीबेल से मापा जाता है। तो इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न है, फ्राइडे के अनुसार इलेक्टा की अवधि में लड़कियां प्रतियोगिता करती है। यस, तो फ्राइडे के अनुसार इलेक्टा की अवधि में लड़कियां प्रतियोगिता करती है, किससे करते हैं? नीचे चार ऑप्शन है, बहन से, भाई से, माँ से, पिता से। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है, माँ से प्रतियोगिता करती है। तो बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न है, मनोवृत्ति परिवर्तन के द्विस्थलीय स्वप्रत्यय का प्रतिपादन किसने किया? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर एस एम मोहसिन ने किया था, ठीक है। यस तो आपसे एग्जाम पूछ सकता है कि मनोवृत्ति परिवर्तन की द्विस्थलीय स्वपर्दे का प्रतिपादन किसने किया, तो एस एम मोहसिन ने किया। तो तैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, फ्राइडे के अनुसार मन का आक्रामक मॉडल है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है फ्राइडे के अनुसार मन का आक्रामक जो कि आक्रामक मॉडल क्या है, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि अर्धचेतन। तो दोस्तों चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पैंतीस नंबर प्रश्न है, मॉडलिंग प्रविधि का प्रतिपादन किसने किया। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है मॉडलिंग प्रविधि का प्रतिपादन किसने किया, इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है मेंडोला ने किया। तो दोस्तों पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो दोस्तों आपको बता दी आज के इस क्लास में class 12th psychology यानी कि मनोविज्ञान के पेपर में कुल यहाँ पे पैंतीस प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही नीचे कमेंट करें। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करें। उम्मीद करती है वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो वीडियो डाले सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलता रहे। सो स्टूडेंट आप लोग ये जरूर कमेंट करें कि आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए ताकि उसके ऊपर भी वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।